हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Education Sangrah पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं Bihar board class twelve Hindi 100 marks का जो बिहार बोर्ड जो है मॉडल सेट जारी किया है हिंदी का। देखिए बिहार बोर्ड हिंदी का दो मॉडल पेपर जारी किया है। पहला जो है वह साइंस और कॉमर्स के बच्चे के लिए और दूसरा जो है आर्ट्स के लिए है, ठीक है। तो इस वीडियो में जो मॉडल सेट का सॉल्यूशन कराने जा रहे हैं वह साइंस और कॉमर्स के बच्चों के लिए है। पर प्रत्येक जो क्वेश्चन जो है वह चाहे आप साइंस से हैं, आर्ट्स हैं या फिर कॉमर्स है, किसी भी स्ट्रीम से हैं, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है और एक एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे करेक्ट दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज का इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको एक एक करके कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करना है कि इसका आंसर ये होगा, ठीक है। तो वीडियो में बने रहिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए इस वीडियो को, ठीक है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? लेखक बालकृष्ण भट्ट की दो खंडों में एक निबंध संग्रह प्रकाशित है, उसका नाम क्या है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, सुखमय जीवन किस लेखक की रचना है? तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा option number B Chandradhar Sharma Guleri. देखिए दोस्तों 100 क्वेश्चन इसलिए थोड़ा फास्ट करेंगे, आप लोग कमेंट करते रहिएगा और वीडियो को अच्छे से देखिएगा। एक कॉपी निकाल लीजिए और कॉपी में आंसर नोट करते चल चलते रहिए, ठीक है। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, लहना सिंह को गोली कहाँ लगी थी? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जांग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण शिक्षा प्राप्ति के लिए अमेरिका कब गए? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1922। चलिए आगे देखते हैं, जयप्रकाश नारायण ने राजनीति के करप्शन का कारण किसे बताया है? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चुनाव का खर्चा। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः है, रामधारी सिंह दिनकर की पहली कविता किस वर्ष प्रकाशित हुई? तो दोस्तों याद रखिएगा इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन 1925 हो जाएगा option number B. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर सात है, फटाफट सभी बच्चे सात का आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए कि सात का आंसर क्या हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा Digambar, option number C correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शेखर एक जीवनी नामक उपन्यास कितने भागों में लिखा गया है? शेखर एक जीवनी नामक उपन्यास कितने भागों में लिखा गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन डी हो जाएगा दो भागों में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नौ नंबर क्वेश्चन का फटाफट जवाब दीजिए कि नौ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे देखते हैं, रोज शीर्षक पाठ में मालती के पिता ने मालती को कितने पेज रोज पढ़ने के लिए कहा था? तो याद रखिएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बीस हो जाएगा। सौ क्वेश्चन है, फटाफट कंप्लीट करते हैं लोग। लाला लाजपत राय के सहयोगी कौन थे? लाला लाजपत राय के सहयोगी कौन थे? तो भगत सिंह के पिता और चाचा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह है, साम्यवाद के जन्मदाता कौन थे? साम्यवाद के जन्म जन्मदाता जो थे वह कौन थे? तो वह थे Karl Marx, option number B correct है। चलिए आगे देखते हैं, जगदीश जगदीश चंद्र माथुर की रचना कब प्रकाशित हुई थी? ठीक है, फटाफट आंसर दीजिए कि तेरह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल ही सही, जब सभी बच्चे जवाब दे रहे हैं बिल्कुल ही सही आंसर आ रहा है, ऑप्शन सी हो जाएगा, उन्नीस सौ उनसठ हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, धांगड़ शब्द का अर्थ अरवा भाषा में क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भाड़े का मजदूर। चलिए आगे देखिए, किसके आग्रह पर गांधी जी ने चंपारण जाना स्वीकार किया था? तो याद रखिएगा Rajkumar Shukla, option C correct है। चलिए आगे देखिए, सोलह का जवाब जल्दी से फटाफट लिखिए कि सोलह का आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सम्राट अशोक ने। चलिए आगे देखिए, लेखक मोहन राकेश के पिताजी का नाम क्या था? चलिए बहुत ही बढ़िया, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे देखिए, लेखक मोहन राकेश किस युग के प्रमुख कथाकार एवं नाटककार थे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा option number C option correct है। चलिए आगे देखिए, सिपाही की माँ शीर्षक पाठ में धन्नो कितने वर्ष की थी? फटाफट इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। यह क्वेश्चन आप लोग के लिए एच डब्ल्यू है, ठीक है। इसका आंसर फटाफट आंसर लिखिए कमेंट में। चलिए आगे देखते हैं, देखिए उन्नीस और बीस दो क्वेश्चन आपके लिए आज एच डब्ल्यू रहेगा और इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है, ठीक है। उन्नीस सौ उनसठ से लेकर उन्नीस सौ साठ में नामवर सिंह किस विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर थे? फटाफट इसका आंसर और इसका उन्नीस और बीस का आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इक्कीस नंबर जो प्रश्न है दोस्तों, इसका आंसर फटाफट कमेंट कीजिए कि इक्कीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, जितने भी बच्चे ऑप्शन डी दे रहे हैं प्रगीत और समाज, ऑप्शन डी वो बिल्कुल ही करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जय श्री सम्मान से कब प्रकाशित किया गए थे ओम प्रकाश वाल्मीकि? तो 22 का दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ छियानवे। चलिए आगे देखते हैं, हंसते हुए मेरा अकेलापन शीर्षक पाठ के अनुसार सुरक्षा कहाँ है? सुरक्षा कहाँ है दोस्तों? तो सूरज की रोशनी में, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अनेक धारावाहिकों और टीवी फिल्मों के स्क्रिप्ट निम्नलिखित में से किसने लिखा है? किसने लिखा है दोस्तों? तो याद रखिएगा Uday Prakash, option number D correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तिरिच शीर्षक पाठ में एस एच ओ का वैवाहिक जो जीवन साल था वह कितना था? तो याद रखिएगा तेरह साल था, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। चलिए आगे देखिए, निम्नलिखित में से आपको बताना है शिक्षा प्रणाली से असंतुष्ट कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा J Krishnamurti, option B correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आ ई उ क्या है? तो याद रखिएगा दोस्तों यह दीर्घ स्वर है, सत्ताईस का ऑप्शन सी करेक्ट है, सी करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अट्ठाईस का आंसर फटाफट कमेंट कीजिए कि अट्ठाईस का आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी करेक्ट हो जाएगा, स्वर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आविष्कार का संधि विच्छेद क्या होगा? आविष्कार का संधि विच्छेद आपको बताना है, तो याद रखिएगा ऑप्शन ए करेक्ट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अनुस्वार की ध्वनि प्रकट करने के लिए लिपि चिन्ह के ऊपर क्या लगाया जाता है? तो आप याद रखिएगा बिंदु लगाया जाता है, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ठ का उच्चारण स्थान क्या है? ठ का उच्चारण स्थान क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, मूर्धा हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन शुद्ध शब्द है? देखिए शुद्ध शब्द इसमें से हो जाएगा संवाद हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट है। चलिए आगे देखिए, द्वंद्व समास के पदों के बीच कौन सा चिन्ह लगता है? तो द्वंद्व समास के पदों के बीच कौन सा चिन्ह लगता है? तो आप याद रखिएगा योजक लगता है, योजक चिन्ह यानी ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कावेरी नदी कौन सी संज्ञा है? कावेरी नदी कौन सी संज्ञा है? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। देखिए फटाफट हम लोग आंसर देख रहे हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट यह मॉडल सेट है आप लोग के लिए। इसके बाद आर्ट्स वाला का भी सॉल्यूशन करा देंगे, ठीक है। तो आप लोग जो वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अभी शेयर कीजिए अपने दोस्तों में और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्माण शब्द कौन सा लिंग है? निर्माण शब्द कौन सा लिंग है? तो यह पुल्लिंग हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। भीख शब्द क्या है? तो भीख क्या है दोस्तों? तो वह तत्सम शब्द है, ऑप्शन ए करेक्ट है। नाला शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा? तो नाला का स्त्रीलिंग रूप हो जाएगा नाली, ऑप्शन ए करेक्ट है। में किस कारक का विभक्ति चिन्ह है? तो याद रखिएगा दोस्तों अड़तीस का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, अधिकरण, ऑप्शन बी करेक्ट है। वाक्य में क्रिया का फल जिस पर पड़ता है उसे क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा दोस्तों उनचालीस का याद रखिएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, कर्म हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। छत से उतरी हुई लता किस कारक का उदाहरण है? तो चालीस का दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, अपादान कारक, ऑप्शन बी करेक्ट है। हिंदी में कुल कितने सर्वनाम हैं? हिंदी में कुल कितने सर्वनाम है दोस्तों? तो एक इकतालीस का ऑप्शन सी हो जाएगा, ग्यारह होता है, ऑप्शन सी करेक्ट है।
जो खाएगा वही खा, जो कमाएगा वही खाएगा, किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो बयालीस का दोस्तों राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, संबंधवाचक, ऑप्शन डी करेक्ट है। वह लड़का किस विशेषण का उदाहरण है? वह लड़का किस विशेषण का उदाहरण है? तो तैंतालीस का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। जिस शब्द में किसी काम का करना या होना समझा जाए उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग क्रिया कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, चौवालीस का ऑप्शन बी करेक्ट है। वह खाता है किस काल का उदाहरण है? वह खाता है किस काल का उदाहरण है दोस्तों? तो याद रखिएगा वर्तमान काल है, ऑप्शन सी करेक्ट है। चलिए छियालीस का आंसर फटाफट आप लोग लिखेंगे, छियालीस का आंसर क्या होगा? बहुत ही बढ़िया, छियालीस का दोस्तों ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। रचना अथवा बनावट के अनुसार शब्द के कितने प्रकार होते हैं? रचना अथवा बनावट के अनुसार शब्द के कितने प्रकार होते हैं? तो ऑप्शन इसका सी करेक्ट है, तीन प्रकार होते हैं। शब्दांश कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों याद रखिएगा शब्दांश जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। चलिए निर्वाह शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो निर्वाह में जो उपसर्ग होगा दो, दोस्तों ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भिड़ंत शब्द में कौन सा प्रत्यय है? भिड़ंत में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा दोस्तों? तो अंत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। आनंद, आनंद शब्द का विशेषण क्या होगा? तो आनंद का दोस्तों याद रखिएगा आनंदित होगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। जिस समास में अंतिम पद प्रधान होता है उसे कौन सा समास कहते हैं? जिस समास में अंतिम पद प्रधान होता है उसे कौन सा समास करते हैं? तो बावन का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, तत्पुरुष समास, ऑप्शन सी करेक्ट है। देखिए तिरपन नंबर क्वेश्चन है, धर्माधर्म में कौन सा समास है? तो तिरपन का दोस्तों ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट हो जाएगा, द्वंद्व समास हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका डी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए आगे देखिए, चौवन नंबर क्वेश्चन का आंसर आपको दोस्तों एच डब्ल्यू है और इसका आंसर जो है हम कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे, ठीक है। चौवन का जो है आंसर हम कमेंट में पिन करेंगे, तब तक आप लोग इसका जवाब दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अर्थ की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो पचपन का दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आठ प्रकार होते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्योदय होने पर कुहासा जाता रहा, सूर्योदय होने पर कुहासा जाता रहा, यह कौन कौन वाक्य है? संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य या सरल वाक्य या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए छप्पन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, सरल वाक्य। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध वाक्य है? तो शुद्ध वाक्य इसमें से ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट है। चलिए देखिए कुबेर शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? कुबेर का पर्यायवाची हो जाएगा दोस्तों धनद हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट है। आत्मा शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? तो दोस्तों आत्मा का परमात्मा होगा, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जिसके पानी में चक्र है उसके लिए एक शब्द क्या है? तो चक्रपाणी हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है। जान पर खेलना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा साहसिक कार्य करना, ऑप्शन सी करेक्ट है। योग न होने पर भी जो साथ रहे उसे क्या कहते हैं? अयोगवाह कहते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट है। चलिए आगे देखिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन का फटाफट आंसर दीजिए। देखिए तिरसठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट है। उच्चारण का संधि विच्छेद क्या होगा? तो उत उत धन चारण हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट है। म का उच्चारण स्थान क्या होगा? म का उच्चारण स्थान क्या होगा दोस्तों? तो पैंसठ का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ओष्ठ हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है। निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन है? तो यहाँ पे अध्ययन शुद्ध लिखा हुआ है, ऑप्शन सी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, प्रशांत महासागर कौन सी संज्ञा है? प्रशांत महासागर कौन सी संज्ञा है? तो इसका आंसर हो जाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा, ऑप्शन डी करेक्ट है। लज्जा शब्द कौन सा लिंग है? तो दोस्तों लज्जा जो होता है वह स्त्रीलिंग होता है, ऑप्शन ए करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, सत्तर नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए सत्तर नंबर प्रश्न का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, सत्तर का ऑप्शन ए करेक्ट है। इकहत्तर नंबर उपनिवेश शब्द का विशेषण क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, बहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर दोस्तों क्या होगा? तो बहत्तर का आंसर हो जाएगा option number C, option correct हो जाएगा। कलर की मौत शीर्षक पाठ में कलर का नाम क्या है? तो तिहत्तर का दोस्तों ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, तिहत्तर का ऑप्शन डी करेक्ट है। चलिए चौहत्तर नंबर प्रश्न है दोस्तों, चौहत्तर का दोस्तों ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, चौहत्तर का ऑप्शन ए करेक्ट है। मलिक मोहम्मद जायसी के गुरु कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट है। मलिक मोहम्मद जायसी कैसे कवि थे? तो यह थे प्रेम के पीर के कवि थे, ऑप्शन ए करेक्ट है। सूरदास के दीक्षा गुरु कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Vallabhacharya, option number D correct है। चलिए आगे देखिए, कन्या का अर्थ क्या होता है? तो कन्या का अर्थ जो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे गोंद हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, गोद हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। सूरदास रचित पद मुख्यतः किस भाव के हैं? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, अस्सी नंबर क्वेश्चन का दोस्तों आंसर हो जाएगा, अस्सी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, द्वितीय पद में अस्सी का ऑप्शन सी करेक्ट है। तुलसीदास का मुंह बोला नाम क्या था? तो इनका मुंह बोला नाम था राम बोला, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे? तो नरहरिदास थे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है।
देखिए तिरासी नंबर क्वेश्चन का दोस्तों आंसर हो जाएगा Tulsidas, option number B correct हो जाएगा। फटाफट कर रहे हैं दोस्तों, थोड़ा टाइम कम लगेगा आप लोग का, ठीक है। चौरासी नंबर क्वेश्चन का आंसर फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए कि चौरासी का आंसर क्या होगा। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का दो सौ आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। छह पंक्तियों के गेय पद को क्या कहते हैं? तो छप्पय कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। कवि भूषण का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो छियासी का ऑप्शन ए होगा सोलह सौ तेरह में। भूषण में कितने अलंकारों का निरूपण है? तो भूषण में अलंकारों का निरूपण है एक सौ पाँच का, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। कलवार शब्द का अर्थ क्या होता है? तो तलवार होता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। जयशंकर प्रसाद का जो रचित एक घूंट नामक नाटक है का रचना काल क्या था? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठाईस में, ठीक है। कामायनी महाकाव्य की नायिका कौन है? तो याद रखिएगा श्रद्धा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। चलिए इक्यानवे नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दोस्तों इक्यानवे का याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी होगा महादेवी बारमा, ठीक है। देखिए बानवे नंबर में यह जो पंक्ति दिया हुआ है यह किस कविता का है? तो यह पुत्र वियोग कविता द्वारा लिया गया है, यह पंक्ति ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चलिए आगे देखिए, नया खून नामक पत्र का संपादक गजानन माधव मुक्तिबोध ने कहाँ से लिया है? तो नागपुर से लिया है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। चलिए लंबी कविताएं कौन लिखते थे? तो गजानन माधव मुक्तिबोध लिखते थे, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। आत्महत्या के विरोध शीर्षक के रचनाकार कौन है? तो पंचानवे का दोस्तों राइट ऑप्शन डी हो जाएगा Raghubir Sahay, option number D correct है। देखिए छियानवे नंबर क्वेश्चन में अधिनायक शीर्षक कविता में पूरब पश्चिम से कौन आते हैं? तो ऑप्शन नंबर इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विनोद कुमार शुक्ल का जो रचना था सब कुछ होना बचा रहेगा साहित्य की कौन सी विद्या है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कविता संग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस कवि को उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार द्वारा सम्मानित किया गया था? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा Vinod Kumar Shukla, option number C correct है। चलिए निन्यानवे नंबर क्वेश्चन का दोस्तों आंसर क्या होगा? निन्यानवे का आंसर यहाँ पे ऑप्शन कविता संग्रह, देखिए यह सी नहीं होगा, उपन्यास नहीं होगा, काव्य नाटक भी नहीं होगा, ए और बी में आपको बताना है ए और बी में से कौन सा आंसर, इसका भी आंसर आप लोग कमेंट कीजिए फटाफट। देखिए लास्ट नंबर क्वेश्चन है, सौ नंबर क्वेश्चन का जो है आंसर हो जाएगा सहजन के पेड़ से, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आपको जो है कौन सा मॉडल सेट का इसके बाद सॉल्यूशन चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट का, कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हम लोग को सपोर्ट करिए, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर पहली बार होंगे तो चैनल को ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लेंगे।